अभी न नो बजने में सिरफ दस मिनट रही है तो फटा फट से दी एर कर लेते हैं रैडी क्योंकि राइट नो बजे हम दिपक जलाने वाले हैं अभी नो बजगे नो मिनट हैंड हमने लाइट्स वगरा ओफ करके दिपक जलाए हैं और यूनिटी शो की है अभी ना मैं पीछे वाली विंडो पे खड़ा था दिपक लेके नो बजगे छे मिनट हुए थे लगबग तभी क्या हुआ लोगों ने तालिया बजाना शुरू कर दिया मैंने का ताली तो मोदी जी ने काई नी था बजाने को उन्हों सिरफ यह कहा था कि दिपक जलाने हैं चलो ठीक है दिपक का कहा लोगों ने दिवाली की तरह पूरे घरों पे सजा लिए एक तो और चलो चारपाल दिपक इनफ होते हैं पांच जला लो दस जला लो पूरे घर पर लगाने का क्या सीन है यह तो शुकर मनाये मोदी जी ने कह दिया था कि सिरफ घरों के अंदर रह न्यूस देख रहा था मैं कि 95% तक जो हमारी ओजोन लेर है वो हील हो चुकी है अगर पहले से comparison करें तो 95% तक वो सही हो चुकी है बट अब इतना pollution फैलाया पटा के चला चला के क्या मतलब था यार कोई जंग थोड़ी मैं जीती है अभी अभी ये जो कोरोना है ये अभी exist कर रहा है हमारी कंट्री में ये चीज़ें तब अच्छी लगेगी जब पूरी तरह से चला जाएगा हम इसे पूरी तरह से जीत जाएंगे आज सिरफ हमें unity दिखानी थी कि हम सब एक साथ है उसके लिए कुछ मिनट शान्त खड़ा होना था तो लोगों ने तालियां बजना शुरू कर दिया है यहां तक कि तालियां बजरी हैं बरतन बजरी हैं जोर जोर से चला रहे हैं गाने भी चला रखे हैं बाई साब कही होएं तो क्या सीन हुआ ही बगैर मतलब का पॉलूशन फैला रहे हो और वहीं अगर कुछ पल शांती के बिताते हम तो मन को भी सुकून मिलता और माइंड में भी कुछ अच्छे थौट्स आते कि हम देश के लिए कुछ कर रहे हैं बट हूला मचा रहे हैं बरतन बजा रहे हैं पुतले तयार हैं कल के लिए तो कईयों ने तो कोरोना वाइरस के पुतले भी जलाए होंगे बाकी देखते हैं कल की न्यूज में क्या कुछ आता है भाई साब इसी के साथ जो कॉंग्रेस बिजेभी वाले हैं न उनके तो लच्छन देखने वाले थे आज तो जान बूझ के लाइटे जलाए जा रहे हैं अपने घुरों की जितनी होस के उतनी लाइटे जला रहे हैं तो ये पार्टी बाजी यार इस टाइम अपनी जो कंट्री है वो इतनी बड़ी महामारी से सूजरी है और आपको अभी भी पार्टी बाजी सुझ रही है अपना नहीं तो कम से कम देश की जनता का तो ध्यान कीजिए Congress, BJP तो आप पूरी लाइफ करते रहेंगे बट अभी देश के लिए कुछ करने का मुका मिला है तो उसमें अपना यूगदान दीजी जितना हो सके अगर कुछ नहीं कर सकते तो at least घरों में बैट चाहिए ऐसे मत कहिए कि मेरे को कुछ नहीं होगा यह तो BJP वालों ने कहा है मैं कौन सा लोकडाउन मैं तो भार जाओंगा ऐसे है वैसे है आपको अगर स्पीच नहीं देखना है किसी का तो मत देखी आपको अगर कॉंग्रेस BJP में इंटरस्ट है तो करिए अपने घरों में बैट के करिए बट यह मत कीजिए अडी मत लगा यह कि मैं तो यह नहीं करूँगा हाँ गोर्वेंट ने कहा है मास्क लगाने है, सैनिटाइजर लगाने है मैं नहीं लगाँगा क्योंकि भाया यह तो BJP वालों ने कहा है उदर BJP वाले बुल रहे है कांगरेस वाले ऐसे कर रहे हैं तो हम ऐसे नहीं करेंगे तो यह कोई यार समझदारी वाली बात तो मेरे को लगती नहीं है इतनी अकल तो एक चोटे बच्चे में भी होती है वो भी अच्छे बूरे में वरक समझ लेता है तो यह बचकानी हरकतें छोड़िये और कुछ अच्छा करने का मूखा मिला है तो कीजिये और मेरे वर्ट्स किसी को अगर कड़वे लगे हो तो मैं पहले ही सोरी बॉल देता हूँ और जो जो मेरी बात से सहमत है वो प्लीज लाइक का बटन प्रेस करके मुझे बताईए कि आप भी मेरी बात उसे सहमत है या नहीं आज था गैस हमारा इडिया लोगडम का डे 12 वो ने काफी अच्छे से बिताया अपने घर में रहके और शाम की ये जो एक्टिविटी थी शाम 9 बजे की वो भी हमने कंप्लीट की बारवा दिन भी हमारा अच्छे से निकल गया अगर आपको मेरा मैसेज अच्छा लगा हो तो प्लीज मेक शूर की सब्सक्राइब करके ज़रूर जाए आजए 17 व्लोग्स यूट्यूब चैनल को क्योंकि मैं डेली इसी तरह के वीडियो लेके आता रहता हूँ फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अलवीदा लेते हुए जै हिंद जै बारत